महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh को लेकर अभी-अभी एक और बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि कल ही इस बात का कंफर्मेशन हो गया था कि anil deshmukh जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं और सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट में उन्होंने ईडी के खिलाफ एक याचिका दायर की है, दाखिल की है, जिसमें सीधे-सीधे उनके द्वारा रिक्वेस्ट किया गया है कि ईडी उनके ऊपर कोई दंडात्मक कार्रवाई ना करे, इस पर जो है सुप्रीम कोर्ट रोक लगवाए। लेकिन सबसे बड़ी बात, इन्हीं सब चीज़ों के बीच में ईडी की तरफ से anil deshmukh को सम्मन भी किया गया था। तीन बार, दो बार पहले ही सम्मन किया गया था, जिसमें इनके द्वारा लेटर लिख के भेजा गया कि वो जो है ईडी ऑफिस नहीं पहुंच सकते क्योंकि उनका एज का प्रॉब्लम बताया उन्होंने, और उसके बाद इन्होंने बताया कि इनको जो है हेल्थ से रिलेटेड कई इशू है। लेकिन जब ये दिल्ली पहुंचे तो इनको कोई हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इशू नहीं आया। तो अभी अभी जो अपडेट आ रही है उसके बारे में हम बात करते हैं। इनके वकील इंद्रपाल सिंह के द्वारा एक बड़ी अपडेट दी गई, जहां पर इनके द्वारा बताया गया कि anil deshmukh ed ऑफिस आज भी नहीं पहुंचेंगे। मतलब कि ईडी की तरफ से जो तीसरी बार सम्मन किया गया था, उस सम्मन के जवाब में जो इंद्रपाल सिंह हैं, जो कि उनके एडवोकेट हैं, उनके द्वारा रिप्लाई किया गया है कि anil deshmukh आज भी ईडी ऑफिस नहीं पहुंचेंगे। उसके पीछे का रीजन बताया गया है क्योंकि anil deshmukh जो हैं वो दिल्ली में हैं। इनके द्वारा अब बोला जा रहा है कि anil deshmukh इस टाइम दिल्ली में हैं, इसलिए वो जो है ईडी ऑफिस नहीं आ सकते। तो मतलब आप सोच सकते हैं, जब anil deshmukh यहीं पे थे, मुंबई में ही थे, उसी टाइम इनको सम्मन किया गया था ईडी के द्वारा, और ईडी के द्वारा सीधा-सीधा बोल दिया गया था कि आपको 5 जुलाई को आना है। उसके बावजूद भी ये दिल्ली पहुंच गए और आज 3 से 4 दिन से लगातार ये दिल्ली में ही रुके हुए हैं। उनके वहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट भी पहुँच गए, ये सारी चीज़ की अपडेट आ रही है, लेकिन ये जो है मुंबई नहीं आए, मतलब कि ईडी ऑफिस नहीं पहुँचे। पहली बार क्या बहाना बनाया गया कि इनको जो है प्रॉब्लम है, कुछ हेल्थ से रिलेटेड इशू है इनको। उसके बाद बताया गया कि इनकी एज जो है 72 ईयर हो गई, बहुत ज़्यादा इनको प्रॉब्लम है, तो ये ईडी ऑफिस नहीं पहुंच सकते। लेकिन ये जो है ईडी ऑफिस वहीं बगल में ही 5-7 किलोमीटर 10 किलोमीटर के अंडर में नहीं जा सकते, लेकिन ये यहाँ से मुंबई से फ्लाई करके सीधा सीधा दिल्ली पहुँच गए, वहाँ पर इनको कोई हेल्थ से रिलेटेड इशू नहीं आया। तो अभी आप सोच सकते हैं इनके ऊपर सवाल तो काफ़ी ज़्यादा उठ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इनको अभी इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उनकी जो इज्जत है वो बचे या ना बचे। लेकिन मेन क्या काम है कि जेल जाने से किसी तरह बचने के लिए कुछ भी कर रहे हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए हैं, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा देखा जाता है कि उसमें क्या सुनवाई की जाती है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर ईडी की तीसरी बार बुलाने के बावजूद भी anil deshmukh नहीं पहुंचे हैं। अब ईडी की तरफ से इस पर क्या कार्रवाई की जाएगी वो आज या कल में पता चल ही जाएगा। आपका क्या ओपिनियन है anil deshmukh की इस तरह के बिहेवियर पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।